ब्रेक के बाद रुख करेंगे बुलिटिन के ओर इस बुलिटिन में बात करेंगे बस्तर की जहां करनाटक और हैदराबाद से वापस लगा गए दर्भा शेत्र के 19 मजदूर आगे बात होगी बिहार की जहां ट्रेन की चुपेट में आने से क्यूबा की हुई मौत साथी आगे चर्चा होगी मूतिहारी की जहां केंद्री ग्रह राजे मंत्री नित्यानन ड्राय ने एंडिये प्रत्याशी डॉक्टर संजे जैस्वाल के पक्ष में किया जन्समपर ऐसी विजद एयराम की बागदर्शन में जिला के श्रम विभाग द्वारा श्रमिकों को उनके महनताने की राजशी ठेकेतारों से बसूल कर लाने पर कलिक्टर ने जिलाकारयाले में राजशी का वित्रण किया साथी मजदूरों को अधिक मेहनतानी की लालसा में अन्य राज्य पलायन नहीं करने की अपिल की आपको बता दें कि विकास खंट दर्भाग शेत्र के उन्निक श्रमिक अधिक मजदूरी की लालच में करनाटक में 14 में हैदराबाद के एलपी नगर में 5 मजदूर बोरिंग गाड़ी में मजदूरी कर रहे थी जिने मजदूरी भगदान नहीं मिलने की शिकायत होने पर बस्तर जिला प्रशासन द्वारा दल का गठन किया गया और उन्हें वापस लाया गया इस अफसर पर सियो जिला पंचायत प्रेकाश शर्वे सयुक्ति कलेक्टर सुनीज शर्मा शर्विभा के अधिकारी कर्मचारियों पस्तित रहे जगदलपुर से सीन्यू संबादा था कृष्णा पटेल की रिपॉर्ट खबर बिहार के रोतार से जहां सासाराम आरा रेल लाइन पर प्रेन की चपेट में आने से एक युवक की मौत हो गई मृतक युवक की पहचान नोखा था न शेत्र के चनका गाउन निवासी काशी प्रसाथ के पुत्रे कृष्णा कुमार की रूपे हुई है सूचना पर पहुँची पुलिस ने रेल लाइन के ट्राक पर पड़े जिगे जिगे शर्ब की टुकडे को कबजे में लेते हुए पोस्ट मार्टम हेतु सदरस्वताल सासाराम भेज दिया है मैं पुलिस की अगली कार्यवाई भी जारी है बता दे मृतक कृष्णा कुमार के चाचा अनिल कुमार प्रजापती ने बताये कि उनका भतीचा कृष्ण कुमार पिशले दिन घर से किसी कारी के लिए निकला था जहां आज पुलिस के सूचना पर रेल वी ट्राक पर पहुँचकर शर्ब की शिना की गई गटना सासाराम आरा रेल लाइन पर तराण वपेनार के बीच की बताई गई गई गटना के बाद परिजनों में कोहराम मचा हुआ है बताया गया कि कृष्णा कुमार पिश्ण दिनों से डिप्रेशन में चल रहा था आए जानते हैं सुष्ण में मृतक के चाचा अनिल कुमार ब्रजाबादी का क्या कुछ कहना है क्या हुआ है यापर लडका कल से गया बहा है पर साथें को सुचना पर अपना हुआ है पर साथें के सुचना पर आया है क्या मिर्टक का नाम क्या हुआ आपका नाम आपकोन है परिजान कौन जगह है यह तडार और फिनार के चाचा बिहार से सीनियू समभादा था शशिकान की रिपॉर्ट खबर मोतीहारी से है जहां केंडरिग्री राज्यमंत्री नित्यारेंद्रायनी सुगौली दौरा कर अंडिये प्रत्याशी डॉक्टर संजर जैसवाल की प्रक्षमे जन संपर्क अभियान चलाया इसक्रम भी उन्होंने भादपा नीता रामगोपाल खंडेलवाल के आवास पर प्रस्वारता कर कहा कि पाचवी चरण तक जितने चुनाऊ हुए हैं सभी सीटे एंडिये जीतेगी घमंडिया इंडी गडबंदन को मिलने वाली नहीं है अब लोग जातपात की राजनीती से बिहार के लोग उपर उठे हैं और नरेंद्र मोदी कि न्याय के साथ विकास और सबका साथ सबका विकास का जो संकल्प है उसके साथ बिहार के मद्दाता जुड़े हुए हैं उन्होंने कहा कि बिहार की सभी सीटो परेंडिये का कबजा होगा और देश में भातपा 400 पार करेगी वह इनोंने सांसर संजय जैस्वाल इवन राधा मोहन सिंग वारा किये गए कारियों को बताते वे कहां कि बिहार में इन लोगों ने रिकॉर्ड काम कायम किया है और शेत्र के लिए बहुत सारे कारिय किया है ये दोनों पियम मोधी के सच्चे सिपाही हैं उन्होंने कहा कि अब देश के सांस्क्रतिक बसनातन जागरती का समय आ गया है केंद्र की सरकार ने विरासत और विकास दोनों को एक साथ लेकर इस भारत को संपुर्णता देने का काम मोधी सरकार कर रही है इस देश के लोगों को रोटी भी चाहिए और राम भी चाहिए विहार वा पूर्वी एवं पश्चमी चमपारण की सीटों पर मोधी जी के रोटी और राम का असर मद्दाताओं पर है मोगी पर अररिय शेत्र के विधायक जैवरेकाल शियादो चनपटिया की पूर्विधायक प्रकाश्राई भाजपानीता राम गोपाल खंडेलवाल आदी मौजूग थे है वो पिलाज कराना और संजय असबाल जी और राधा मुहन जी दोनों तो बिहार में रिकॉर्ड काम किये हैं दोनों ऐसे सांसर दे जो अपने अपने चेतर में रेल का काम हो चाहिए पुल पुलिया का काम हो हो चाहिए केंद्र सरकार की बहुत सारी योजनाओं को लागु बनमाने का ओ, पेट्रॉलियम विभाक से हां काम कराने का ओ, गैस कर्णिक्षन दिलाने का ओ, और फ्लाइ ओबर बनाने का सारा काम, डॉक्टर संजैज इसवाल जी और राधा मुहन जी कराये हैं, यहाद दोनों हमारे ऐसे परत्यासी है, जो दोनों हमारे पुर्वाद ध्यक करेंगे और वियार कि 40-40 सीट यहाँ जीतने का संकल्प है, इसमें दोनों सीट यहाँ जीतेगे, बहुत बद्धनेवाद मोतिहारी से सीन्यू समवादा था विरेंद्र कुमार गुपता की रिपॉन मुरादबाज जनपत की कटगर थानज शेत्रस्ते गुलाबबाडी सरसोते विद्यामंदिर में एक दिफसी ससंग का आयोजिन किया गया, जिसमें प्रभू सतकुरुष बाबा फोल संडे वाले ने कहा कि एक तू सच्चा, तेरा नाम सच्चा, इश्वर ने सबको एक समान बनाया है और हमें एक दूसरे का आदर सम्मान करने की भावना होनी चाहिए, एक दूसरे की पीडा समझना चाहिए, उन्होंने बताया जैसे मनुष्य को पीडा होती है, वैसे ही पश्यू पक्षी और जो व्रिक्ष हैं उनमें भी जान होती है, तो हमें किसी को भी पीडा नहीं पहुचानी चाहिए यही हमारा उद्देश्य संदेश है वही कारिक्रम के आयोजिक एड्वोकेट अनुज सिंग ने बताए कि आज प्रथम बार बाबा जी यहां आए है और उनका एक दिवसी ससंग में प्रविचन हुआ उन्होंने का कि हम काफी साल से बाबा को मानते हैं उनका उदेश है कि बाबा सभी के दुखों को अपना दुख समझना इश्वर के आराधना करना और एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा इसी अभियान पर चलना ही धर्मवा कर्म है इसकारक्रम में मुख्य रूप से एड्वोकेट अनुज सिंग निर्मा सिंग जीतू अर्चना सिंग रामवतार एड्वोकेट घडिवाल उमेख शंद्र आधी लोग समिलित रहें वह संप्रदाएं आपने एक विषयस विचारदार को ग्रहन कर लें ऀशन क्या कहना इस Faith इसवर्त सबका एएक है वह क्या कहता है क्या आग्यां हैं हम लोगों के लिए चाए वो देवता हों चाए मनुस्यप उसकी सब के लिए आग्या है उन आग्या को χी धर्मका कहा वो किसी भी मुल्क, किसी भी मजहभ का व्यक्ति को, वो धर्मात्मा कहा जाते है, जैसे पहिन सक, किसी को तकलीफ न पूप्चे. मेरा नाम एड़ोकेटर जुम सिंह है, यहाँ पर आज यह कौन से स्थान है और कौन डावा आएंगा हैं और क्या उतुची? यह जो इस्थान है यह सरसते बिद्यमंदिर इंटर कालिज है यह गुलाब बाड़ी कटगर मुरादवाद में इस्थित है बाबजी आए हैं क्या उप्रीश है क्या नाम है और क्या मैसेज दे रहे हैं यह प्रभुसर्पर्श वाबा फुलसंदे वाले हैं जो जिला करता है हम करीब 35-45 साल से ग्रुजी के सिसे हैं और हमारा उड़े से यह है कि हमारे गुलाबार में यहां मुरादवाद के सिरे पर सब लोग पहचाने और पारवर्ण की जोती है उसको जो है उसको अपनाए और पार्वर्ण परमिश्वर की अरादना करें परमात्मा की अर शूरसपुर जिले के विकासखन रामानुच नगर के मितानिन प्रसक्षकों ने अपनी छर्थी पूर्टी राश्य भुगतान राज्याश राश्य की मांग को लेकर कलेक्टर जन चौपाल में शिकायत की है। प्रसक्षकों निर्धारी समय पर मिलनी की मांग को लेकर कलेक्टर जन चौपाल में आवेदन दिया गया। हम लोग का हर बार के यही रवाईया रहता है जब तक नहीं बोलते हैं तक पेमेंट मिलता ही नहीं है। अच्छा, कितने लोग होंगे आप लोग टोटल आपके उस ब्लॉक में। रामनुज नगर ब्लॉक में मतलब भी किस एउटी है। फिलाल के लिए बुलिटन में बस इतना ही देशतुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहे हैं सीनियूस भारत। अच्छा, कि देखते हैं सीनियूस भारत।